डरावना PODCAST शो आपके सामने आने वाला है Khooni Monday. Hello and welcome to the Arun Pandit show, जहां पर हम आपके लिए लेकर आते हैं बिल्कुल दिलचस्प गेस्ट जिनकी नॉलेज का एरिया बहुत वास्ट होता है। और आज के हमारे एपिसोड में भी हमारे गेस्ट कुछ इसी तरह के हैं। ये एक प्रोड्यूसर हैं, ये एक स्टोरी टेलर हैं, ये एक बहुत ही सक्सेसफुल यूट्यूबर हैं और सबसे ज़रूरी काम इनका है लोगों को डराने का। तो आज हम दिव्य जी से पूछना चाहेंगे कि दिव्य जी, आपके यूट्यूब पे लगभग 40 लाख के करीब सब्सक्राइबर बेस हो चुके हैं और उसके बाद मुझे ये क्वेश्चन खाया जा रहा है कि क्या इतने लोग डरना पसंद कर रहे हैं?
हाँ, मैं कहूँगा बिल्कुल, इससे बहुत बड़ी जनता है जो डरना पसंद करती है। जैसे अगर आप आ, अपने स्कूल के दिनों में या कॉलेज के दिनों में नज़र डालेंगे या आप अपने बचपन के दिनों में भी नज़र डालेंगे तो दादी नानी कितने सारे किस्से सुनाती थी और हम सब ऐसे चाव से सुनते थे उन कहानियों को। स्कूल में जब फ्रेंड्स का ग्रुप होता था या कॉलेज का ग्रुप होता था तो एक माहौल बन जाता था कि आज चलो Horror Stories डिस्कस करते थे और सबके पास ज़रूर एक ना एक हॉरर स्टोरी होती थी सुनाने के लिए। तो इंडिया में जो इतना हमारा इतनी ज़्यादा बड़ी हिस्ट्री है, इतने ज़्यादा गांव हैं, इतनी ज़्यादा लोग हैं कि फोकलोर्स की कमी नहीं है और इतने सारे हॉरर किस्से हैं ऑलरेडी इंडिया में जो एक दूसरे से वो ब, बताने में, उन चीज़ों को डिस्कस करने में बड़ा मज़ा आता है लोगों को। तो हॉरर तो लोगों को बहुत पसंद है।
तो अभी तो आपको भी डराना बाकी है क्योंकि अभी दिव्य जी कुछ कहानियां तो लेके आए और सुनाएंगे, उसके जानने के लिए ज़रूर वेट करिएगा। लेकिन उससे पहले मैं दिव्य जी आपसे ये जानना चाहता हूँ कि ये हॉरर का सिलेक्शन क्या ये इंट्यूशन बेस्ड था या फिर ये एक प्लान्ड काम था आपका कि मुझे यही करना है because इसमें ज़्यादा ऑडियंस है?
आ, मैंने जैसे कहा कि हॉरर का कोई ऑर्गेनाइज चैनल नहीं था, तो अब हम लोग एक एमबीए कर लिया हमने, वो चलता रहता है नीड गैप एनालिसिस, तो हमें लगा कि यहाँ पे गैप है, कोई इस गैप को पूरा नहीं कर रहा, तो Horror Stories करते हैं। और द अदर थिंग वॉज कि बहुत बहुत अच्छी कमाल की चीज़ ये थी, ये हॉरर पे किसी का कोई कॉपीराइट नहीं है।
ओह,
तो हमें हमें था कि कोई केस वेस कुछ नहीं आएगा, कितने सारे हॉरर किस्से ऑलरेडी हैं दुनिया में और कितने सारे लोग अपने हॉरर कहानियाँ बताना चाहते हैं, तो वो हमने कहा कि हम उसका माध्यम बने।
हॉरर से जैसे आपने प्लेसेस की बात करी तो एक भानगढ़ का किला बड़ा फेमस है, मैं तो बचपन से सुन रहा हूँ, कभी गया नहीं हूँ वहाँ पे, ठीक है। और एक कोई असम का कोई गांव भी है, वो बड़ा हॉन्टेड है, मैंने आपकी रील देखी थी, शायद आप कह रहे थे बिग बॉस का घर भी हॉन्टेड है।
डाउ हिल। बिग बॉस का घर भी हॉन्टेड।
तो आप कभी किसी हॉन्टेड प्लेसेस पे विजिट किया आपने कभी?
काफ़ी बार। तो दिल्ली के तो जितने भी आसपास के जो भी पॉपुलर हॉन्टेड जगहें हैं वो सब जगह गया हूँ मैं। भूली भटियारी हो, मलचा महल हो। अ, एक टाइम ऐसा था जहाँ मतलब मुझे इतनी ज़्यादा मज़ा आता था ये सबसे कि मैं एक्सप्लोर करता था जा जा के। एंड ग्रेवयार्ड्स गया हूँ मैं, ऐसी रैंडम कोई भी शमशान घाट चला गया और वहाँ पे मैंने कोशिश की कि कहीं कुछ एनर्जी से मुलाकात हो, तो वो सारी चीज़ें हुई। मतलब थोड़ी बहुत अजीब अजीब चीज़ें भी हुई, अलग अलग। आपको ऐसा लगता है कि हाँ, तो आप जब ऐसी जगह जाते हो तो एक तो आ, कई बार ऐसा होता है कि हवा जो शायद चल रही है वो रोक सी जाती है और गर्मियों के मौसम में आपको ठंडक सी लगने लगती है।
कुछ एक्सप्लेन करिए, कुछ बताइए।
कभी-कभी ऐसा लगता है कि आपको सांस नहीं आ रही है, सांस कम कम लगने लगती है। जैसे आप पहाड़ों पे हो ना, पहाड़ों पे चले जाते हो जब बहुत एल्टीट्यूड पे आ, आ जाते हो तब ऐसा आपको फील होता है, कान सुन्न पड़ जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। और कभी-कभी जैसे मलचा महल में फॉर एग्जांपल मुझे ऐसा भी लगा कि कोई परछाई मेरे पीछे से एकदम फ्लैशेस में निकली हो, तो वो थोड़ा सा डर था। उसके बाद मैं काफ़ी बीमार भी पड़ गया था, पाँच दिन के लिए मुझे बुखार भी हो गया था काफ़ी तेज़, तो ये सब था।
तो ये चैनल स्टार्ट करने से पहले की बात है,
ये सब चैनल स्टार्ट करने से बहुत पहले की बात है, सब
तो I think you are chosen one, ठीक है। सो आपको चूज किया गया इस काम के लिए।
हो सकता है।
ये मलचा महल कहाँ पड़ता
ये दिल्ली में आपने रिज एरिया देखा है जहाँ फॉरेस्ट एरिया है पूरा?
है? नहीं, मैंने नहीं देखा।
तो ये बिल्कुल सेंट्रल दिल्ली का ही पार्ट है मलचा महल। मलचा मार्ग, आप एयरपोर्ट जाओगे नहीं, सेंट्रल दिल्ली में।
नॉर्थ दिल्ली में है क्या ये? तो भाई मलचा महल अगर आप में से कोई गया है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मेरा क्वेश्चन है, लड़के ज़्यादा डरते हैं लड़कियाँ ज़्यादा डरती हैं?
<laughs> ये तो कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है।
तो कंट्रोवर्सी करें तभी तो व्यूज आएंगे।
देखिए हमारी ऑडियंस का मैं आपको डेमोग्राफिक
मैं बेसिकली आपकी यूट्यूब की डेमोग्राफी की बात कर, उसी का आंसर चाहिए मुझे।
डेमोग्राफिक बता देता हूँ। साठ परसेंट लोग लड़के हैं हमारे चैनल पे, fifty eight percent to be honest, and forty two percent लड़कियाँ हैं।
बाकी लोग कमेंट में बता ही देंगे कि लड़के ज़्यादा डरते हैं लड़कियाँ ज़्यादा डरती हैं।
देखिए मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि जो शक्ति औरत के पास है ना डर से, डर का सामना करने की, वो आदमी इन लोगों के पास नहीं है।
और मेरा, मैंने तो जब मैं पढ़, किताबें काफ़ी पढ़ता हूँ, मेरा शौक़ है, तो मैं इमोशंस के बारे में एक चीज़ पढ़ रहा था। सो उसमें मुझे ये समझ में आया कि जो फीमेल है इनको ये बहुत इमोशंस फील करती हैं, इनके अंदर रोलर कोस्टर ऑफ इमोशन चलता रहता है। बट लड़कों के अंदर ऐसा नहीं होता है, उनका एक इमोशन एक लंबे टाइम तक रहता है, उसके बाद कोई नया इमोशंस आता है। ओके, सो फीमेल्स इसमें तो क्वीन है ही, क्योंकि उनके पास भगवान ने ऐसा उनको बनाया है कि they can feel variety of emotions. तो इमोशंस के मामले में हम लड़के तो उनका कंपटीशन कर ही नहीं सकते किसी भी।
करें। मुझे ऐसा लगता है कि इसका एक रीज़न है बड़ा स्ट्रॉन्ग कि लड़कियां ज़्यादा अच्छा सुनती हैं, लड़के सुन नहीं पाते।
Okay, they are a good listener.
इसलिए जब तक आप सुन नहीं रहे हो तब तक आप इमोशन भी बहुत सारे अलग अलग फील नहीं कर रहे हो।
मुझे अभी क्लिक किया कि हम न्यूमरोलॉजी में बात करते हैं नंबर टू की। सो नंबर टू एक फेमाइन एनर्जी का नंबर माना जाता है और उसको केयरिंग का नंबर, नर्चरिंग का नंबर माना जाता है। और वो एक जैसे एक फीमेल होती है, एक मदर होती है, केयर करने वाली, उसका नंबर माना जाता है। और नंबर टू बॉर्न यानी कि कोई भी अगर दो, ग्यारह, बीस या उनतीस तारीख को पैदा हुआ है, they eventually are a good listener. तो जो आपने बोला ना वो बात है कि यस, ये एक फेमाइन एनर्जी का ही पार्ट है। सो, अगर आप कंफर्टेबल हो तो क्या बताना चाहोगे कि जैसे I guess आप एक महीने में चार वीडियो डालते हो, सो, कितना मंथली अर्निंग हो जाता होगा यूट्यूब से?
तो जैसे अभी तो हम लोगों ने ओवरऑल दो सौ तीस वीडियोस बना ली हैं, तो जो नई वीडियो डालते हैं उससे तो अर्निंग होती होती है। पुरानी वीडियोस क्योंकि ये कहानियाँ हैं और कहानियाँ कभी भी कोई सुन सकता है, एवरग्रीन कंटेंट है। तो जैसे एक एग्जांपल दूंगा मैं आपको, बेगुनकोड़ा रेलवे स्टेशन है वेस्ट बंगाल में, तो वो हॉन्टेड माना जाता है और हमने करीब डेढ़ साल पहले उसके ऊपर वीडियो बनाई थी, उसे दो महीने लगे एक मिलियन पहुंचने में, और फिर आज के टाइम पे वो पाँच मिलियन क्रॉस कर गई है। तो ऐसा भी बहुत बार होता है कि पुरानी वीडियोस से आपको बहुत सारे व्यूज़ आ रहे हैं और चीज़ें हो रही हैं, तो क्यूमुलेटिवली सब कुछ मिला जुलू के अगर मैं कहूँ तो आ, हम लोग करीब पाँच छः लाख कमा लेते हैं यूट्यूब एड्स से।
देव जी, मैंने आपसे जैसे पूछा कि आपने टू थर्टी स्टोरीज लिखी, दो सौ तीस कहानियाँ लिखी, और कोई एक कहानी उसी अंदाज में, वो खूनी भैया का अंदाज, भूल जाइए आप कोई PODCAST कर रहे हैं, आंखें बंद करनी है तो कर लीजिए, हमारे ऑडियंस को डराना ज़रूरी हो गया है।
यूएस में ना एक होटल है, होटल सिसिल करके, तो उसे लोग कहते हैं कि वो हॉन्टेड है एक होटल। अब वो हॉन्टेड क्यों है, आपको उसके किस्से कहानियाँ बताता हूँ मैं। तो एक सुबह उस होटल में आ, पानी आना बंद हो गया, आ, लोगों के कमरों से पानी नहीं आ रहा था। तो बहुत सारे मतलब रिसेप्शन पे एकदम से फ़ोन बजने लगे, क्या हो रहा है, पानी नहीं आ रहा, पानी नहीं आ रहा। कुछ कमरों से पानी आ रहा था लेकिन काले रंग का आ रहा था पानी। तो एकदम से सब हफरा तफरी सी मच गई उस होटल के अंदर। तो होटल ने अपना स्टाफ भेजा ऊपर टंकी चेक करने के लिए। अब वो जो ऊपर छत का रास्ता है वो लॉक्ड रहता है बिल्कुल, उसको लॉक वॉक को खोला गया, टंकी बहुत भारी कवर उसका टंकी, क्योंकि आप सोचो होटल का पूरा एक टंक टैंकर होगा तो कितना भारी होगा उसका कवर। तो वो उठाया गया और उसमें देखा गया कि एक औरत की लाश है बिना कपड़ों के। वो औरत थी एलिसा लैम, कनाडा की रहने वाली एक लड़की थी वो। और वो डिप्रेशन से गुजर रही थी, लेकिन कोई भी रीज़न नहीं था या कोई भी तरीका नहीं था उसका ऊपर छत पे जाने तक का। मतलब किसी तरीके से नहीं जा सकती थी वो, क्योंकि दरवाजे लॉक थे, सीढ़ियाँ लॉक, मतलब कोई तरीका ही नहीं था कि वो वहां तक पहुंच गई हो। इतना बड़ा सा टंकी का कवर हटा के उसके अंदर छलांग लगा के और बिना कपड़ों के, क्यों, क्या, किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। फिर उस दिन उसकी सीसीटीवी फुटेज देखी गई कि कहाँ थी वो, क्या कर रही थी। और ये सीसीटीवी फुटेज इंटरनेट पर अवेलेबल है। तो देखा गया कि वो अजीब तरीके से किसी से बात करती हुई होटल के अंदर लॉबी में घूम रही है। फिर वो एक लिफ्ट के अंदर घुसती है और लिफ्ट में कुछ अजीब अजीब से बटन दबाती है। अकेली है वो लिफ्ट में, रात का टाइम है। वो लिफ्ट के अलग अलग बटन दबा रही है और फिर लिफ्ट एक जगह के खुल रही है तो वो ऐसे रिएक्ट कर रही है जैसे कोई अंदर घुसा है और वो उससे डर रही है। फिर उससे बात कर रही है, वो कोशिश कर रही है। और फिर एंड में वो लिफ्ट की एक जगह रुकती है, एक दसवें फ्लोर पे शायद, और वो बाहर निकल के इधर उधर देखती है, पीछे देखती है और डरते हुए बहुत ज़्यादा लॉबी से चली जाती है, सीसीटीवी से हट जाती है वो। तो और उसके बाद उसकी कोई फुटेज नहीं है। तो एक गेम है जिसे कहते हैं एलिवेटर गेम, लिफ्ट रिचुअल कहा जाता है। उसे कहते हैं कि आप अगर ऐसी बिल्डिंग में हैं जिसमें दस फ्लोर हैं तो आपको कुछ स्टेप्स करके आपको वो आप दूसरी दुनिया में जा सकते हो। वो लिफ्ट दूसरी दुनिया में खुलती है और उसका बीच में एक पार्ट है कि आप फिफ्थ फ्लोर पे या सिक्स्थ फ्लोर पे कोई अंदर आता है उस लिफ्ट के। तो जो सीसीटीवी फुटेज थी उसकी, उसे उस लिफ्ट गेम से रिलेट कर दिया सब लोगों ने। तो लोग कह रहे थे कि वो लिफ्ट गेम खेल रही थी। एंड एक और बड़ी अजीब सी थ्योरी है कि उस होटल में एक सीरियल किलर रहता था जिसने उस होटल के अंदर तेरह लड़कियों का मर्डर किया था, रिचर्ड रमीरेज नाम के। तो लोग कह रहे हैं कि शायद उसने मारा है, उसके भूत ने मारा है उसे। तो अब क्या हुआ है उस होटल में, क्या आ, रहा, क्यों मरी अली सलाम, ये आज तक अनसॉल्व मिस्ट्री है। एक ये
ये सच में कहानी है?
ये सच में कहानी
कब की है ये स्टोरी?
ये है अली सलाम 2016 या 15, ये आज तक सॉल्व नहीं हो पाएगा।
तो दिव्य जी, सबसे ज़्यादा व्यूज़ आपकी किस स्टोरी पे आए हैं और वो हमारी ऑडियंस को क्या आप सुनाएंगे आज?
आ, बिल्कुल मैं सुनाऊंगा। हमारी जो पहली वीडियो थी उसी पे हमारे सबसे ज़्यादा व्यूज़ आए हैं। और वो जो फिल्म है स्त्री, आ, जैसे वो स्त्री कलाना लिखा जाता था, तो वो उसी की कहानी है जो असली कहानी है। तो ये कर्नाटक के एक छोटे से गांव की कहानी है जहाँ पे लोगों ने अपने घर के बाहर नालेवा लिखा हुआ था। नालेवा का मतलब होता है कन्नड़ में कल आना।
तो अब वहाँ पे बहुत सारे लोग ये लिखने लगे नालेबा नालेबा घरों के बाहर, एंड uh, मर्द लोग, सब आदमी लोग उस गांव से गायब होने लगे। तब एक रिपोर्टर वहाँ उस गांव के अंदर पहुँचा, उसने देखा कि यहाँ पे सब लोग नालेबा क्यों लिख रहे हैं, और शाम का टाइम हो रहा था, धीरे धीरे वो पूछ रहा था इधर उधर, सबके दरवाजे खटखटा रहा था कि क्या हो रहा है, ये क्यों हो रहा है। लोग बात करने के लिए तैयार नहीं थे कि जाओ जाओ यहाँ से जाओ, चले जाओ, बात मत करो। और फिर उसे टहलते टहलते एक पुजारी मिला, तो उस पुजारी ने बताया कि एक औरत है जो रोज़ रात में आती है और एक मर्द को जो भी होता है वो पुकारती है उसे, उसका नाम लेकर। जैसे अगर मैं आपका नाम लेके पुकारूं अरुण, तो और और जब आप उसकी आवाज़ सुनते हो और उसे देखते हो तो वो दुनिया की सबसे सुंदर लड़की है, तो आप उसे मना कर ही नहीं सकते। आपको वो अपने वश में कर लेती है और वो आपको अपने साथ ले जाती है। और आदमी ऐसे ही गायब हो रहे हैं और यही सब फैल रहा था पूरे गांव के अंदर। तो उस पुजारी ने ये सब बताया, उस जर्नलिस्ट ने सब नोट कर लिया और मतलब ये सब बताते बताते शाम अंधेरा सा होने लगा बिल्कुल। तो पुजारी ने तो कहा कि मैं तो जा रहा हूँ, अब मैं घर के अंदर जा रहा हूँ, मैं नहीं निकल रहा। रात में सब लोग घर के अंदर, सब दुकानें बंद, सब कुछ बंद, कोई बाहर निकल ही नहीं रहा। अब ये भाई अपना स्कूटर लेके जा रहे हैं वापस शहर की तरफ के हो गया। अब धीरे धीरे ना चलते चलते ये एक रोड पे आते हैं जो मतलब गांव और शहर के आउटस्कर्ट्स की रोड है, उस पे जा रहे हैं एंड एकदम से इनका स्कूटर ख़राब हो जाता है। वेंकट नाम होता है इनका, इनका स्कूटर ख़राब हो जाता है। तो वापस कोशिश करते हैं स्टार्ट करने की, स्टार्ट नहीं होता। फिर इन्हें एकदम से एक आवाज़ आती है और इन्हें सुनाई देता है अपना नाम, वेंकट। एक बार सुनाई देता है, वो डर जाता है, वो क्या हो रहा है ये पीछे देखता नहीं है वो, उसे डर लग रहा है क्योंकि वही कहानी सुनकर आया है वो। फिर वो जो स्कूटर का एक आपका शीशा होता है, उस शीशे में रिफ्लेक्शन पड़ती है और रिफ्लेक्शन में वो फिर से उसे आवाज़ आ रही है वेंकट। एंड जो शीशे में है वो देख रहा है कि एक लाल साड़ी में एक औरत है जो हवा में झूल रही है और उसके जस्ट पीछे है वो। वो अपना स्कूटर छोड़ता है, वहीं एकदम भागता है किसी तरह, मतलब बिल्कुल भाग जाता है, बहुत दूर भाग जाता है और कहीं उसे एक खंडर टाइप एक जगह मिलती है, एक दरवाज़ा सा मिलता है, कहीं वो बंद करके बैठ जाता है, उस रूम के अंदर आ जाता है। और उसे बहुत ज़्यादा डर लगता है एकदम से, ऐसा उसे ऐसा ही लगता है एकदम छन छन की आवाज़ कि ये कोई मेरे पास आ रहा है, धीरे धीरे छन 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 छन। फिर एकदम दरवाजे पे खटखट होने लगती है ज़ोर से, खट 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 खट। उसे बहुत ज़्यादा डर लगने लगता है कि ये क्या हो रहा है। और वहीं पे वेंकट वेंकट की सारी आवाज़ें सारी एक साथ आ रही हैं, तो उसका तो बिल्कुल दिमाग ख़राब हो जाता है। तो एकदम से वो चीखता है डर के मारे और आवाज़ें सारी ख़त्म हो जाती हैं। से वो सब रोना वोना ख़त्म करके अपना जैसे ही दरवाज़ा, उसके बाद कुछ देर बाद वो बैठ के वहीं पे रो रहा होता है, धीरे से वो सब रोना वोना ख़त्म करके अपना जैसे ही दरवाज़ा खोलता है तो उसे ऐसा लगता है कि वही औरत एकदम से उसके पास आई है, एकदम फ्लैश में। और अगली सुबह वो वहीं उस खंडर में पाया जाता है। गांव वाले देखते हैं कि उसके शरीर पे निशान है और वो लेटा पड़ा है, मतलब कपड़े वपड़े सब फटे हुए हैं, निशान से हैं, चश्मा टूटा हुआ है और लेटा हुआ है। वो उसे जगाया जाता है, तब वो पूरा ही इंसिडेंट बताता है और लोग कहते हैं कि आप इस गांव से नहीं हैं इसलिए वो आपको लेके नहीं गई।
ओ, ओ इस समझा मैं, नाइस। <laughs> मतलब वो जो उस गांव के लोग हैं वो उनको ही लेके जाती थी।
तो ये क्या किस्सा था, क्या हुआ, पाँच छः साल, करीब पाँच छः साल के दौरान चला ये पूरा, चलता गया है कर्नाटक में ही। अभी भी आप देखोगे कर्नाटक के लोगों से बात करोगे तो वो कहते हैं हाँ, जैसे यहाँ पे नॉर्थ में प्याज वाली चुड़ैल आ गई थी, लोगों ने अपने घर के बाहर हल्दी के हाथ लगा दिए थे।
आज भी ऐसा कुछ होता है क्या वहाँ पे?
आज तो अभी बहुत रिसेंटली तो नहीं, नाइन्टीज़ में हुआ था, नाइन्टी सिक्स नाइन्टी सेवन तक ये फिनोमेना चला था। उसके बाद फिर आज तो नहीं कुछ ऐसा, क्योंकि अभी I think कुछ हो सकता है गांव से, उस गांव से रिलेटेड हो कुछ।
रिसेंटली आपका कुछ ऐसा इनकाउंटर हुआ हो जो आप शेयर करना चाहें?
रिसेंटली तो अभी uh, एक तो मैं क्या करता हूँ ना, मैं आजकल बड़ा स्मार्ट हो गया हूँ। मैं मैं आ, हर हफ्ते अपनी नज़र उतरवा लेता हूँ। <laughs> तो ऐसा इनकाउंटर फॉर्चुनेटली अभी हुआ नहीं है कोई। और अब मैं ऐसे हॉन्टेड जगहों पे जाना या डिवाइसेस लेके एक्सप्लोर करना वो सब काम नहीं करता मैं। मुझे लगता है कि स्पिरिट्स होती हैं, नेगेटिव भी होती हैं, पॉजिटिव भी होती हैं। आप की दुनिया में वो को एग्जिस्ट कर रही हैं, वो उनकी भी दुनिया को एग्जिस्ट कर रही है आपकी दुनिया के साथ। आप उसमें मत घुसो, वो आप में नहीं घुसेंगी। तो मैं इस तरीके का बिलीवर बिलीव करता हूँ। तो मैं ये सब मेरे साथ नहीं हुआ है अभी फॉर्चुनेटली।
देव जी, जब ये हम अभी बैठे थे PODCAST से पहले तो आपने कहा था कि आपके मामा मामी के साथ भी कुछ ऐसा हॉरर इंसिडेंट हुआ है।
वो तो मतलब बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा डरावनी कहानी है। वो मेरे लिए पर्सनली भी डरावनी कहानी है, क्योंकि आ, मैं उस फ्लैट में गया हूँ, मैंने देखी हैं चीज़ें, एंड मेरे मॉम डैड भी उस फ्लैट में मामा मामी के साथ रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें काफ़ी काफ़ी क्रीपी हैं। आ, तो उन्होंने ना रिसेंटली बॉम्बे बॉम्बे में रहते थे वो लोग, गोरेगांव इलाका था, एंड वहाँ पे एक फ़्लैट लिया था, फ्लैट में मूव इन करे थे, बहुत रिसेंट बात। और उनके तो मामा की मोस्टली टूरिंग जॉब थी, तो वो अपना काम से निकल जाते थे, घर पे कम रहते थे। एंड uh, दो बच्चे थे, एक बारह साल का लड़का था और एक आठ साल की लड़की थी छोटी। और एक बार मतलब तो उस घर में ना बारह साल का जो उनका लड़का था शुभम, उन उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब रहने लगी थी जब से उस फ्लैट में मूव इन कर रहे थे। एंड uh, मामा का थोड़ा फाइनेंशियल लॉसेज और ये सब चीज़ें शुरू हो गई थी, मतलब बिजनेस ठीक नहीं चल रहा था। अब वो दोनों एजुकेटेड है, वो कुछ सोचेंगे नहीं कि क्यों हो रहा है या क्या हो रहा है, ऐसा कुछ पैरानॉर्मल या ये सब तो डेफिनेटली वो नहीं सोचेंगे। उन्होंने सोचा भी नहीं ऐसा कुछ। उस शुभम को, बारह साल के जो उनका बेटा है शुभम, उससे डायग्नोस कराया गया मल्टीपल टाइम्स, लेकिन कभी कोई डायग्नोस मतलब डायग्नोस करके कुछ नहीं निकला कि क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है ऐसे। और फिर एक दिन मामा बाहर थे टूरिंग जॉब में अपनी, और मामी बैठ के रात के एक बजे बच्चों को सुला के टीवी देख रही हैं। अब वो टीवी देखते देखते ना उन्हें एक बॉल की आवाज़ आई कि कोई बॉल खेल रहा है। तो बॉल मतलब दीवार पे जैसे हम बॉल मारते हैं ना, टक टक आवाज़ आती है, टप्पे की आवाज़, तो टक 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 आवाज़ आ रही है। तो उन्हें लगा शुभम जगा हुआ है, तो वो पूछा उन्होंने, शुभम सोया नहीं तो अभी तक? तो कुछ आवाज़ नहीं आई शुभम की, रिप्लाई नहीं आया। फिर उन्होंने बोला शुभम, फिर कोई रिप्लाई नहीं आया, वो आवाज़ चल रही है अभी भी, टक टक टक। और बॉम्बे में क्या है, फ्लैट है, तो फ्लैट में आपका एक कॉरिडोर जा रहा है और आपके अंदर दो कमरे हैं और बाहर कॉरिडोर से ही आपका ड्राइंग रूम है, तो एक पतली सी गली बन जाती है उस कॉरिडोर की, उसमें उससे आवाज़ आ रही थी। तो मामी उठी ड्राइंग रूम से, मुड़ी, उन्होंने देखा कि एक छोटा बच्चा, और अंधेरे में मतलब टीवी की लाइट जल रही है, सब सो रहे हैं, अंधेरा है घर में। तो वो देख रही है उस टीवी की लाइट से जो पड़ रही है उसमें देख रही है कि एक छोटा बच्चा है, करीब भाई आठ दस साल का बच्चा है, वो बॉल से खेल रहा है दीवार पे मार के, उसी कॉरिडोर में बैठा हुआ है, टक टक टक, धूल मिट्टी में है। उन्हें लगा कोई आ गया होगा शायद, अभी भी उनका दिमाग उधर नहीं जा रहा कि ये कैसे, या घबराई नहीं वो, उनका दिमाग है कि कोई बच्चा गेट वेट शायद खुला होगा, वो आ गया होगा। तो वो गेट खोल के इधर उधर देखने लगी कि किसका बच्चा है, और वो बच्चा खेल रहा है, वो उनकी बात नहीं सुन रहा, कुछ रिप्लाई नहीं कर रहा, वो टक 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 करे जा रहा है। एंड फिर उसके बाद जैसे ही मामी अंदर आती हैं, वो बच्चा बॉल छोड़ के अंदर बच्चों के कमरे में चला जाता है। अब मामी को अब अजीब लग रहा है कि ये क्या हो रहा है, बाहर कोई भी नहीं है, ये बच्चा अजीब सा है, धूल मिट्टी में पूरा कपड़े हैं इसके, और ये बच्चों के कमरे में चला गया। तो मामी घबराती हुई बच्चों के कमरे में गई अंदर। अब वो देख रही हैं इसे, बिना लाइट खोले कोशिश करनी है कि कहाँ गया क्या है। फिर उन्होंने लाइट वाइट खोली तो देखा क्या है क्या नहीं, कुछ कोई कहीं मिल नहीं रहा। वो ड्राइंग बालकनी में देख लिया, उधर टॉयलेट में देख लिया, सब सब जगह देख लिया, अलमारी खोल के देख लिया। फिर नीचे ना बच्चों की गेम्स की एक अलमारी थी, वो स्लाइडिंग डोर वाली अलमारी थी। उन्होंने जैसे ही वो स्लाइडिंग डोर खोला, वो वो बच्चा वहां से निकल के मामी पे चढ़ गया एकदम, और मामी ने हटाया उसे एकदम, और वो फिर कहीं भाग गया बच्चा। तो यहाँ पे मामी की अब अब मामी को बहुत डर लगने लगा कि ये क्या हो क्या रहा है मेरे साथ, ये कौन है, क्या हो गया, ये क्या चल रहा है। वो वो बच्चा भाग गया, बच्चे सो रहे हैं, अंधेरा, मतलब बिल्कुल टेंशन में है मामी, मामा है नहीं घर पे कि क्या हो क्या रहा है। और तभी दरवाजे पे बेल बजनी चालू हो जाती है। अब मामी अपने आप को उठाती हैं, बाहर गेट तक जाती हैं, बच्चा कहीं दिख नहीं रहा अभी उन्हें फिर से कि पता नहीं कहाँ चला गया है। और बाहर वो देख रही हैं कि एक औरत खड़ी हुई है सफ़ेद साड़ी में, उसके हाथ में कुल्हाड़ी है और वो भी धूल मिट्टी में एकदम है, बाल बिखरे हुए हैं उसके। अब मामी को बहुत डर लग रहा है, मतलब वो समझ नहीं आ रहा उन्हें क्या है, वो मतलब वो दरवाज़ा खोलें क्या, मतलब वो अंदर ही आ गई औरत, उन्हें समझ ही नहीं आया कि अंदर कैसे आ गई और क्या आ रही है। मतलब मामी को साइड किया, अंदर चली गई और बच्चों की बच्चों की कमरे की तरफ ही गई वो वो जा वो चली गई अंदर। वो मामी पूछ रही है कौन कौन, क्या चाहिए तुम्हें, क्या काम है तुम्हें, और वो चली गई अंदर। मामी भी भागी उसके पीछे एकदम से, वो डोर बंद हो गया बच्चों के कमरे का। मामी कोशिश कर रही है उस डोर को खोलने की, खुल जाए किसी तरह, टक टक कर मतलब खोलने की कोशिश कर रही है, धक्का दे रही हैं, डोर खुल नहीं रहा है, अंदर बच्चे हैं, वो औरत घुस गई है, एक बच्चा है जो घर में घूम रहा है, उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा। और अचानक से वो दरवाज़ा खुल जाता है अपने आप, कोशिश करते करते खुल जाता है। और जैसे ही वो दरवाज़ा खुलता है, वो देखती हैं कि वो औरत और वो छोटा बच्चा एक साथ खड़े हैं, बालकनी पे खड़े हैं और उनकी पीठ मामी की तरफ है। और वो मामी को देखते हैं, अब मामी को एग्जैक्टली याद नहीं है वो उन्होंने कैसे अपनी गर्दन घुमाई थी, लेकिन मामी अभी भी कहती हैं कि वो पूरी घुमा ली थी उन्होंने, उल्टी, वो उल्टी गर्दन घुमाई और वो नीचे कूद गए। सातवें फ्लोर से वो दोनों नीचे कूद। और मामी का तो जो उनका दिमाग फटा, उन्होंने बच्चों को उठाया, गाड़ी की चाबी ली, गाड़ी में उन बच्चों को बिठाया और किसी फ्रेंड के घर चले गए उस रात। एंड अगले दो दिन में उन्होंने पूरा फ्लैट अपना मूव आउट किया और उस घर की जो पुरानी चीज़ें थी वो वहीं पे छोड़ दी। और वो क्यों किया मूव आउट? क्योंकि जब मामा आ गए, उन्होंने पूछा कि क्या चक्कर है इस फ्लैट का, क्या है इसमें, तो पता चला कि कंस्ट्रक्शन के टाइम पे इस फ्लोर से एक माँ और उसका बेटा जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स थे वो गिरकर मर गए। तो ये फ्लैट हॉन्टेड था।
और इसमें कई ऐसे छोटे छोटे किस्से थे, जैसे मामी के पीठ पे निशान थे, खरोचे, खरोचों के निशान थे, उन्हें लगा था कि कोई कीड़ा होगा, रैशनलाइज कर दिया, एजुकेटेड ने रैशनलाइज कर दिया कि नहीं हो सकता। एक टैप था जो ठीक ही नहीं होके देता था, प्लम्बर ठीक कर दिया, मेरे पापा ने कोशिश करी उसमें वॉशर वगैरह सब बदलने की उस नल में, लेकिन कभी वो ठीक ही नहीं हुआ, उससे पानी टपकता ही रहा। ये हुआ। फिर कभी एक बार उनकी जो छोटी बेटी थी वो आ, उनके पास आई, मतलब रात का टाइम है, और उसे बुला लिया अंदर, उसके पापा भी थे घर पे, पापा कहते हैं बस हो गया टीवी, अब जाओ सोने चले जाओ। वो कह रही है अरे मम्मी भी तो टीवी देख रही है, मुझे भी देखने दो आप। और पापा को पता है कि मम्मी टीवी नहीं देख रही है, मम्मी नहा रही हैं, तो उन्हें लग रहा है कि बच्ची मजाक कर रही है, लेकिन बच्ची मजाक नहीं कर रही है, बच्ची ने किसी और औरत को देखा है घर में। ये सारी चीज़ें हो रही हैं।
दिवय जी, मैंने अभी आपकी वो रील देखी थी जिसमें आपने बताया कि bigg boss ke ghar mein bhi bhoot है, सो ये सच है या इसके बारे में थोड़ा बताइए।
नहीं नहीं, ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सच है। और जो उनकी प्रोडक्शन यूनिट है ना, एंडेमॉल, जो जो शो बनाते हैं, तो उनके बहुत सारे क्रू मेंबर्स ने एक्सपीरियंस किया है हॉरर। उसके सेट में, पहले सेट अलग था, लोनावला में होता था, लेकिन जब से वो वाला सेट फिल्म सिटी बॉम्बे में आया है, तब से बहुत सारी अजीबोगरीब हरकतें देखने को मिल रही हैं उस सेट पर लोगों को। तो एक कहानी ऐसी है कि कैमरा जब बिग बॉस में कोई आया नहीं था, अंदर नहीं घुसा था, तब एक क्रू काम कर रही थी, सेटअप कर रही थी सारे कैमराज अलग अलग एंगल्स पे अलग अलग जगह पर। And all of a sudden आपका मॉनिटर भी चलता है एक, तो बहुत ज़्यादा लोग नहीं थे, रात का टाइम था, दो दो बजे का करीब टाइम था, और दो साठ मतलब I think दो बीस का टाइम था, और कुछ लोग खाने चले गए थे या साइड में थे, कहीं था नहीं। उस टाइम सेट पे क्रू में दो लोग, एक जो कैमरे एडजस्ट कर रहा था और एक जो उस मॉनिटर पे देख रहा था उसे कि एंगल ठीक आ रहा है कि नहीं, वो बता रहा था अपना। तो अचानक से वो क्या देखता है, तो सुनील आप मानो देख रहा था और विक्रम सेट कर रहा था। तो सुनील देखता है कि विक्रम की जो एंगल आ रहा है, कैमरा एंगल, वो वहां पे कैमरा ठीक कर रहा है, ऐसे ठीक कर रहा है, लेकिन पीछे कोई काली सी परछाई खड़ी है, क्योंकि कैमरा ये है, विक्रम को नहीं पता कि उसके पीछे क्या खड़ा है, धुंधली सी काली सी परछाई है, ये सुनील को मॉनिटर पे देखता है। अब वो कोई बिल्कुल भी मेकआउट नहीं कर पा रहा कि कौन है क्या है, उसे समझ में नहीं आ रहा। और अचानक से क्या हो रहा है कि जितने कैमराज हैं सब कैमराज दो बाईस बजते ही बंद, सारे के सारे कैमराज बंद।
अब एक बार हो सकता है एक हिस्सा, हो सकता है कुछ लाइट चली गई हो, कुछ हो गया हो जिसकी वजह से सारे डिस्कनेक्ट हो गए, बट अजीब बात है। लेकिन दोबारा होना बहुत ही अजीब है, है ना, बहुत ही क्रीपी है। अगली रात फिर से दो बज के बाईस मिनट पे सारे कैमरास बंद हो जाते। अब क्रू को लग रहा है कि यार ये तो बहुत कुछ चक्कर है इसमें, यहाँ पे कुछ तो है जो चीज़ें हो रही हैं। फिर जब ये कंटिन्यूसली होना शुरू हो जाता है एंड तो धीरे धीरे क्या हो रहा है कि एक रात अगेन फिर से ऐसी आती है जहां पे सुनील और विक्रम काम कर रहे हैं और सुनील को फिर से जब विक्रम कैमरा कुछ सेट कर रहा है या एंगल पे काम कर रहा है, उसे फिर से वैसी ही परछाई दिख रही है, लेकिन इस बार वो परछाई धीरे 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 विक्रम के पास आ रही है और इसका मॉनिटर फिर बंद हो जाता है। सुनील अब जाता है, वो चिल्लाता है विक्रम का नाम वॉकी टॉकी पे, पहले कोशिश करता है विक्रम, कोई आवाज़ नहीं आती उसकी, वो जाता है उसके पास कि क्या है कहाँ है, अंदर कहीं सेट कर रहा था वो कैमरा। अब यहाँ पे विक्रम विक्रम जिसके पीछे वो आ रही औरत, अचानक से उसे लगता है कि कंधे पे उसके किसी ने हाथ रखा है। वो मुड़ता है और वो देखता है कोई नहीं है वहां पे, कोई भी नहीं है। उसे लगा शायद वहम है। फिर वो वापस से कैमरा अपना ठीक करने लग जाता है। अब कैमरे में जब आप कैमरे को सेट कर रहे हो तो कैमरे की जो लेंस का रिफ्लेक्शन होता है उसमें आपको दिख रहा है कि कोई आपके पीछे खड़ा है और जो एक औरत है काले कपड़े पहने उसने बिखरे बाल हैं और बहुत ही डरावनी कोई लग रहा है। और विक्रम उस उसे लेंस में देख रहा है और उसकी फट गई, मतलब कि क्या हो क्या रहा है, क्या चल क्या रहा है। वो अब जैसी पीछे मुड़ के वापस से देखता है उसके उसको चक्कर आ जाते हैं, वो चीख पड़ता है बहुत जोर से। उसे मतलब बाद में पूछा गया तो उसे याद नहीं था कि क्या हुआ एग्जैक्टली। इतने सुनील पहुंच जाता है विक्रम के पास, वो देखता है विक्रम लेटा पड़ा है, बेहोश पड़ा है, उसे समझ नहीं आ रहा कि हो क्या रहा है। अब सुनील को लग रहा है कि कुछ तो यहाँ पे गड़बड़ चल रहा है। उसे तुरंत ऐसा लगता है कि कोई परछाई उसके पीछे से एकदम से पास होके कहीं अंदर वाले रूम में गई है। वो अब अंदर बिग बॉस का जो सेट है उसके अंदर देखे जा रहा है अलग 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 जगह पे जाके। तो वहाँ पे उसे कहीं किसी रूम के कोने में एक औरत की आवाज़ आती है, रोने की आवाज़, एक औरत रो रही बैठ। और जब वो उस रूम में जाता है तो वो देख रहा है कि कोने में बिल्कुल मतलब कोने, एक घर के कोने में सर नीचे करके एक औरत बैठी हुई है, वो रो रही है। और सुनील को बहुत डर लग रहा है, लेकिन सुनील फिर भी लेकिन सुनील फिर भी उसके पास जा रहा है और एकदम से वो जैसे ही उसके पास जाके वो पूछ रहा है उसे, कौन हो तुम, यहाँ कहाँ से आ गई सेट के अंदर, क्या हो रहा है? वो रोते रोते एकदम से अपना सर ऊपर करती है और बहुत ही अजीब तरीके से हंसने लग जाती है। <laughs> मतलब बहुत ही डरावने तरीके से हंसने लग जाती है। और सुनील भागता है वहां से, मतलब जोरों से ऐसे भागता है। विक्रम वहां पे वही उसे पानी वानी करके बेहोश वेहोश करके किसी तरह उठा दिया था तब उसने, लेकिन भागते हैं वो दोनों। और सुनील और विक्रम तो अपनी नौकरी छोड़ देते हैं। और दो बाईस पे ऐसे कितने लोग हैं जो बिग बॉस क्रू के मेंबर्स हैं जिन्होंने देखा है कि कैमरेज बंद हो जाते हैं, कुछ ना कुछ अजीब चल रहा है, फ्लैशेस लग रहे हैं उन्हें इधर से उधर आते हुए, लोगों के बुखार हो रहे हैं और बीमार मतलब गिर रहे हैं लोग, धक्का लग रहा है उन्हें, कहीं ऐसे फील हो रहा है कि कुछ हो रहा है। तो ये सब बहुत आम बात है बिग बॉस के सेट।
तो नज़र, काला जादू, ये सब कुछ होता है और ये चीज़ें तो हमारे इंडियन प्रैक्टिसेस में हमेशा से रही हैं कि माँ बच्चे की नज़र उठा रही है, काला टीका लगा रही है, बच्चा अचानक से रोता रहता है, भूख नहीं लगती उसको, और जैसे ही हम नज़र उतारते हैं तो नॉर्मल हो जाता है। और सिर्फ बच्चे की बात नहीं है, हम बहुत सच के संवर के कहीं जा रहे हैं तो लोग हमको आप तारीफ़ कर देते हैं, नज़र लग जाती है। या फिर आप कोई काम करने वाले हो, आपने किसी को बता दिया आउट ऑफ एक्साइटमेंट, तो भी नज़र लग जाती है। और ये कॉमन प्रैक्टिस है, सिर्फ इंडिया में नहीं, हर जगह देखी जाती हैं। So there are so there is a concept of energy imbalance, और हाँ, और इसको ठीक किया जाता है स्नान से। और स्नान कई तरह के होते हैं। एक तो कॉमन प्रैक्टिस जो हमारे घरों में यूज़ होती है कि हमने मिर्च ले ली, राई के दाने ले लिए और आप नमक ले लिया और पत्ते ले लिए कुछ, और उसके बाद तीन बार या पांच बार एंटी क्लॉकवाइज घुमा के उसको आग में रख दिया, ये ठीक है। या आप कोई उस आग से ऐसे, ये अग्नि स्नान है, ठीक है। तो अग्नि स्नान से आपने अपनी शुद्धि करी, you are balance now.
अच्छा।
एक होता है वायु स्नान।
अच्छा।
आपने कभी देखा होगा when you are around beach और वहाँ पे जो समुद्र की ठंडी हवा चलती है, you feel कि यार रिलैक्स हो गया, सारी एनर्जी वापस आ गई हमारी, ये वायु स्नान है।
हाँ,
और फिर तीसरा होता है आपका जल स्नान। आप ठंडे पानी से अगर नहा लो तो भी you feel very good, आपकी एनर्जीज बैलेंस हो जाती हैं बॉडी में, now you are relax, now आपका मूड भी ठीक है और आप अच्छे से काम कर सकते हो। तो नज़र उतारना बहुत ईजी है, लोग करते भी हैं, नज़र बट्टू लगाते हैं, बुरी नज़र वाले तेरा मुंह काला, तो ये तो कुछ out of the box remedies हैं लोगों की। बट ये रेमेडीज सिर्फ यहीं तक नहीं है, हर स्टेट हर शहर में अलग अलग लोगों के अलग अलग उपाय हैं। आपके क्या उपाय हैं वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपने ऐसे बात करी काला जादू की, तो ये बहुत ही डेंजरस चीज़ है। और मैंने भी, मेरा इस पर टेक ये है कि ये चीज़ है, बिल्कुल है, काला जादू, उच्चाटन क्रिया, मारण क्रिया, बंधन क्रिया, मुठकरनी क्रिया, ये सारी चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं, बस इन्हें करने वाले अब इतने आसानी से नहीं मिलते।
ये भी आप मानते हो एग्जिस्ट करती है?
इनको करने वाले या इनकी प्रॉपर नॉलेज रखने वाले लोग अब बहुत छुपे हुए हैं, इनको ढूंढना कठिन है। वो व्हाट्सएप इंस्टाग्राम पे तो नहीं मिलेंगे, जो मिल रहे हैं कि उसकी बीबी ले आएंगे, चार दिनों में आपके बाहों में झूलेगी, ये फरेब कर रहे हैं, ये धोखा दे रहे हैं लोगों को। सो ब्लैक मैजिक या काला जादू चीज़ें बहुत पुराने हमारे शास्त्रों में लिखी हुई हैं, ऐसी चीज़ें होती हैं। If there is a positivity there is a negativity, देव हैं तो असुर भी हैं, तो ऐसी चीज़ें होती हैं, बस इनको करने वाले लोग अब ईजिली मिलते नहीं हैं। और ब्लैक मैजिक यूजुअली आप देखोगे ना तो जो हमारे दोस्त होते हैं या हमारे रिश्तेदार होते हैं वही हमारे एनिमी बनते हैं, ठीक है। तो आपके ऊपर कोई भी इस तरह की क्रिया करवा रहा है, कहीं ना कहीं वो आपके आसपास वाला व्यक्ति ही होता है जो जेलस है आपसे, जो एनवी है आपसे कि why you are getting so much success in your life. So इससे बचा कैसे जाए? सबसे पहले तो हर कोई जो कुछ खाने को दे रहा है ना, आपको खाना नहीं है। अपने कपड़े बहुत संभाल के रखिए, आपके वस्त्र में आपका ऑरा होता है, और ये आप ऐसे भी किसी को नहीं दे दीजिए कि लो चाचा की लड़की को दे दिया, इधर दे दिया। अपने कपड़े आपको दान ही करना है, अपने घर से दूर जाके कहीं डोनेट करके आइए, पर किसी जानकार व्यक्ति को मत दीजिए, खाना मत खाइए। और ये दो काम से आप अपने आप को बचाएंगे। और now the most important point, उन लोगों को नज़र जल्दी लगती है या उन लोगों पर काला जादू जल्दी हो पाता है जो लोग सात्विक जीवन नहीं जीते, गंदे तरीके से रहते हैं, गंदी विचारधारा में फंस फंस चुके हैं, अपने शरीर को कमज़ोर कर लिया है और मन को कमज़ोर कर लिया है, उन पे ये सब चीज़ें करना ज़रूरी है। तो हमेशा अपने आप को पूजा पाठ में इन्वॉल्व करके रखना चाहिए। कोई भी फेथ हो आपका, आपको पूजा पाठ करना चाहिए। घर में तो आपके आरती, दिया, ये सारी चीज़ें जल रही हैं, कुछ भी नहीं हो रहा है तो लोबान जलाइए, वो एक धुनी करिए उसकी अपने पूरे घर में, आपके घर में पॉजिटिविटी बनी रहती है। काला जादू अब मैंने तो बड़े आसानी से बता दिया, पर ये उच्चाटन क्रिया, ये मारण क्रिया, ये जानलेवा होती हैं। अच्छे खासे बिजनेसेस चौपट हो जाते हैं, अच्छी खासी लाइफ लोगों की बर्बाद हो जाती है। और मैं तो ऐसी स्टोरी हर तीसरे चौथे दिन एक सुन ही रहा होता हूँ, जहाँ पे बच्चे बहुत टैलेंटेड हैं, घर में हस्बैंड बहुत टैलेंटेड है, जॉब नहीं लग रही, कोई रीज़न ही नहीं है कि उनसे कम पोटेंशियल वाले लोग आगे बढ़ रहे हैं, बट ये लोग वहीं के वहीं हैं। एक घर की ग्रोथ बांध दी जाती बंधन क्रिया में, किसी का व्यापार बांध दिया जाता है, वो खुद कहता है समझ में नहीं आ रहा, तीन साल से इतना सक्सेसफुल हमारा बिजनेस चल रहा था, अब ये वहीं का वहीं टिका हुआ है, रुक गया है एकदम से, जैसे किसी ने कुछ कर दिया हो। तो ऐसी भी चीज़ें होती हैं। अब इनसे बचने के लिए सबसे पहले तो घर के हर एक सदस्य को रुद्राक्ष ज़रूर पहनना चाहिए। वो रुद्राक्ष पांच मुखी का रुद्राक्ष, आप लड़का है, लड़की हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, आप रुद्राक्ष धारण कर सकते हैं। रुद्राक्ष भगवान शिव का आशीर्वाद है, ये आपको प्रोटेक्ट करता है।
ठीक है। ये अगर आपने धारण किया है तो आपको परेशान होने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। पाँच मुखी का रुद्राक्ष आप धारण करिए या कोई भी रुद्राक्ष आप धारण करिए, ये अपना काम करता है। तो रुद्राक्ष ज़रूर पहन के रखना चाहिए। देयर आर सम ब्रेसलेट जिनकी हीलिंग पावर होती है, हीलिंग एनर्जीज होती हैं, क्रिस्टल्स हैं जो कि इनकी हीलिंग एनर्जीज होती है जो आपको प्रोटेक्ट करते हैं। उसमें सबसे ज़्यादा यूजफुल एमेथिस्ट होता है। सो अगर आप एमेथिस्ट का ब्रेसलेट पहन सकते हैं ज़रूर पहनिए। उसके बड़े बड़े जियोइड भी आते हैं, ट्रीज आती हैं एमेथिस्ट की, वो आपके ऑफिस एरिया में, आपके बिजनेस प्लेस पे या फिर आपके घर में होना चाहिए। और इस तरह से होना चाहिए कि उसे आने जाने वाले लोग देख सकें, छुपा के नहीं रखना है ठीक है, छुपा लिया तिजोरी में, उसको इस तरह से रखना है कि वो आने जाने वाले लोग देख सकें। अभी मैंने हाल ही पे इस पे वीडियो भी बनाया था काला जादू ब्लैक मैजिक पे। देखिए मैं बहुत सारे लोग आएंगे, उपाय बताएंगे, ये करो वो करो, बचो या इससे करो, बट एक्चुअल में do if you feel कि आपके ऊपर सच में किसी ने कुछ कराया है, there is only one and one remedy जो कि आप करोगे आपको ज़रूर लाभ होगा। और ये मैं एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, एक बार नहीं सात बार मुझे ये एक्सपीरियंस हो चुका है, ये रेमेडी काम करती है। वो रेमेडी है दस महाविद्या की पूजा।
दस महाविद्या की पूजा।
देवी के, देवी शक्ति के दस रूप, ठीक है, और इन्हें बोला जाता है गॉडेस ऑफ नॉलेज, ठीक है, जिसमें आपकी काली माँ भी आती हैं, आपकी कामाख्या देवी भी आती हैं, मांडवी देवी भी आती हैं, छिन्नमस्ता देवी आती हैं।
हाँ।
आप उन देवियों की तस्वीर भी देखोगे ना, you get scared, आपको डर लग जाएगा कि ओ my God ये क्या है। छिन्नमस्ता माता को अगर आप देखोगे तो उन्होंने अपना गला काट रखा है और अपने हाथ में ही उनका सर है, और ये गले से दो धार निकल रही है जो कि उनके डिसाइपल के मुंह में गिर रही है वो ब्लड की धार। तो छिन्नमस्ता माता का स्वरूप इतना डरावना है। हमारे कानपुर में एक ही मंदिर है छिन्नमस्ता माता का, और वो साल में एक बार खुलता है। And there are many devotees of Chhinnamasta Mata. तो इस तरह से हैं। एंड आप आप लोग कभी जाके देखिएगा ये दस महाविद्याओं का, इनके पास जो डर है वो किसी भूत प्रेत में डर नहीं है। सो, आप इनकी पूजा अगर अपने घर में करवाते हो, और इस पूजा की खास बात मैं ये बता दूं कि ये हर कोई नहीं कर सकता। आपको एक तो मुझे जो बहुत ज़्यादा विश्वास नहीं है कि जो नॉर्मल अभी अभी पंडित बने हैं या जो पूजा पाठ कर रहे हैं, इनकी पूजा कराने के लिए आपको एक्सपीरियंस लोगों की ज़रूरत पड़ती है। यूजुअली ये हमारे बनारस साइड में, इलाहाबाद साइड में ऐसे लोग मिल जाते हैं। अगर आपको मिल रहे हैं तो you should get them. और अगर आपको लगता है कि आपके घर पे ऐसा कुछ हुआ है तो this is the perfect remedy जो आप पे काम करेगी। तो हम एनिमेशन की जैसे बात कर रहे हैं, तो इंडिया में आपकी एनिमेटेड मूवी फेवरेट कौन सी है?
हाँ, ये तो बड़ा आपने टफ सवाल पूछ लिया। इंडिया में आ, जो इंडियंस ने ही बनाई हो ऐसी कोई फिल्म, वो तो बड़ा मुश्किल है। I don't think मैं कोई भी रिकॉल कर पा रहा हूँ। मुझे एक याद आ रही है जो रामायण थी, लेकिन वो जापानीज़ कैरेक्टर है, तो जापानीज़ लोगों ने मतलब आई बनाई थी, तो इंडिया की बनी हुई तो नहीं है वो।
मेरे दिमाग में भी जस्ट मिकी माउस आया, फिर मैंने कहा नहीं यार वो भी तो इंडिया का नहीं है।
नहीं नहीं, इंडिया में बहुत, इंडिया में अच्छे से हो नहीं रहा है एनिमेशन। हम लोग क्या होता है, मोटू पतलू बना लिया, या हमने लिटिल सिंघम बना लिया, हमने ये बना लिए तो हम इस हम फिर और कुछ बड़ा नहीं सोच रहे हैं, हम सोच रहे हैं कि उसी को कैसे और उससे पैसा बनाता रहें, बनाते रहें, बनाते रहें।
इस बारे पे तो अभी मेरा दिमाग है कि हाँ यार ऐसा कुछ तो है नहीं। और जैसे छोटा भीम है, ठीक है, छोटा भीम हम लोग देखते हैं, पर वो भी इंडियन नहीं है।
वो भी इंडिया के स्टूडियो ने नहीं बनाया। हाँ।
सो I guess यहाँ पे आपका काम बहुत बढ़ने वाला है आगे और आपको इसके बारे में सोचना चाहिए। सो, काफ़ी सारी बातें करी दिव्य जी हमने, now we are concluding, but मैं मेरे जस्ट अभी मेरे जहन में एक और हॉरर हॉरर हो रहा है, तो मुझे एक नाम याद आता है। मैंने आज तक न्यूज़ चैनल पे इनकी डॉक्यूमेंट्री देखी थी। ये पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ के बड़े क्यूरियस होते थे और इसको रिसर्च करते थे। एंड इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये भूत से मिलना चाहते थे और उस, उसका रूबरू करना चाहते थे।
आप गौरव तिवारी की बात करें।
यस यस, गौरव तिवारी एक फेमस नेम और जिनकी डेथ भी काफ़ी मिस्टीरियस रही है। सो, आपने ये बात सुनी है, आप जानते हैं इस बारे में कुछ?
हाँ, तो हमने जब हमने 2018 में ये सब कहानियाँ स्टार्ट करी थी, लेकिन गौरव तिवारी बहुत बड़ा नाम है पूरी हॉरर कम्युनिटी के लिए। उन्होंने इंडिया की पहली पैरानॉर्मल सोसाइटी बनाई। तो क्या हुआ था, वो यूएस में पढ़ाई कर रहे थे एंड जिस फ्लैट में वो रहते थे उस फ्लैट में उनका सामना हुआ एक आत्मा से। एक छोटी बच्चे की आत्मा थी जो उनको और उनके सारे फ्लैटमेट्स को जिनके बारे में पता चला। और और जब ये सब हुआ था तो उन्होंने अपने घर के अंदर पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर्स बुलाए थे, जो डिवाइसेस लेके आए थे, फ्रीक्वेंसी वगैरह देख रहे थे। तो तब गौरव को पता चला उन सब चीज़ों के बारे में कि ये सब ये सारी चीज़ें ऐसे होती हैं। और तब से वहाँ से उनकी रुचि बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी और उन्होंने बहुत एक्सटेंसिव काम किया इस पर। वो वापस इंडिया आए, अलग अलग जगह गए, वो जितनी भी हॉन्टेड जगह हैं जैसे भानगढ़ है, कुलधारा है, ये सब जगह जाके वो वो पैरानॉर्मल डिवाइसेस, फ्रीक्वेंसी मीटर्स जाके वो सेट करते थे, रात रात भर अकेले बिताते थे गोस्ट की फ्रीक्वेंसीज कैच करने की। कुछ कुछ उनकी वीडियोस भी हैं ऑनलाइन जहाँ वो जा रहे हैं, ये सब चीज़ें कर रहे हैं। बट एट the end उनकी घर में ही उनके बाथरूम में गिरने की आवाज़ आई, एकदम ढक से आवाज़ आई और he was no more. And उसके कुछ दिन पहले uh, लोग कहते हैं कि वो अपनी वाइफ को बोलते थे कि मुझे एक बच्ची है, बच्ची की आत्मा है जो मुझसे बात करना चाह रही है, जो मुझे परेशान कर रही है, वो कह रही है मुझे आ, मुझे छोड़ेगी नहीं, वो मुझे मार देगी। तो ये सब बातें चल रही थी। और जब वो गिरे कोई निशान नहीं है, कुछ किसी चीज़ का आ, मतलब एक्चुअली सॉरी, जब वो गिरे तो लोगों ने तो बोला कि वो हार्ट अटैक से मरे, लेकिन उनके काला कुछ गर्दन पे निशान भी था जब उनकी डेथ हुई। और ये है मिस्टीरियस डेथ है, इसके बारे में किसी को कुछ पता नहीं चला।
ये जैसे गौरव तिवारी वाला आपने सीन बताया, मैंने भी एक अ, मेरे पास साथ तो ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट तो नहीं हुए हैं, बट मेरे क्लाइंट्स ऐसी बहुत सारे स्टोरीज सुनाते हैं। और मैंने जो पर्सनली एक चीज़ महसूस करी है वो है पोजेशन वाली स्टोरी, जिसमें अ, ये बात है अयोध्या की। और अयोध्या में एक लेडी है, उनकी नई नई शादी होती है और वो घर में आती हैं और बहुत दिनों से उनके पेट में दर्द हो रहा होता है और वो दर्द के मारे अपनी सास को कहती हैं, बस सास सीरियसली नहीं लेती है। फिर वो अपने हस्बैंड को कहते हैं, हस्बैंड कुछ मेडिकेशन करवाता है, but nobody is take it seriously. उन्हें लगता है कि यार कुछ बहाने हो रहे हैं यहाँ पर या फिर कुछ इस तरह का हो रहा है। उस लेडी का दो साल का बेटा भी है और वो बेटे को भी कह रही है, पर बेटा इतना छोटा है कि वो क्या कर सके। अच्छा, ये चीज़ फ्रिक्वेंटली हो भी नहीं रही है, ये हफ्ते में हो रही है, फिर दस दिन का ब्रेक हो रहा है, फिर हो रही है पेट में दर्द। उसके बाद इवेंचुअली लोगों ने फैमिली को दिखाया, फैमिली लेकर गई दिखाया, सो पता चला कि there is some cyst in her stomach, liver में कोई प्रॉब्लम है। सो फिर उसके बाद उसका इलाज हो गया, बट कुछ ही दिनों बाद फिर वो सिस्ट दिखता नहीं है डॉक्टर को, ठीक है। तो पहले वो चीज़ दिखी, फिर दोबारा नहीं दिखी, उसके बाद चली, अब उस लेडी का सर दर्द होने लग गया। तो ये टाइम चला छः महीने तक। ये सच्ची कहानी है ये अयोध्या की जो मैं बता रहा हूँ आपको। तो कभी पैर दर्द हो रहा है, कभी सर दर्द हो रहा है, कभी इस तरह की वो बार बार बीमार हो रही है। इवेंचुअली एक दिन ऐसा आता है कि रात में वो लेडी जब सब सो रहे हैं तो वो घर में चल रही है और फीमेल पायल पहनती हैं। अभी हमारे ये पूर्वोत्तर इलाके में छन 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 की आवाज़ यहाँ पर पायल की आ रही है। और ये एक दिन हुआ तो मम्मी को लगा लगता है वॉशरूम के लिए उठी होगी, बट दूसरे दिन भी यही सेम, तीसरे दिन भी यही सेम, और चौथे दिन वो आके बोलती है प्रमिला प्रमिला प्रमिला। प्रमिला उसकी सास का नाम है। दरवाज़ा पीटते पीटते जब वो ऐसे बोलती है तो फिर कहती है अरे ये क्या, because सास को तो ये मेरा नाम कैसे ले रही है, मन में ये आया। बट ये आवाज़ फीमेल वॉइस में थी ही नहीं, ये आवाज़ मेल वॉइस में थी। एक पुरुष की आवाज़ में एक महिला बोल रही है और अपनी मदर का नाम बार बार चिल्ला रही है, ठीक है। ये मेरे क्लाइंट ने मुझे ये स्टोरी सुनाई थी, तो जब वो सुना रहे थे तो मुझे भी काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा था। इवेंचुअली उनकी सास उठ के आती हैं, कमरे से बाहर आती हैं और वो कहती है क्या हुआ, तो कहता है कि ये घर छोड़ के चली जाओ। ये सारी मेल वॉइस में हो रहा है, एक फीमेल मेल वॉइस में बोल, ये घर छोड़ के चले जाओ। तो आंटी जी बोलती हैं कि क्यों चले जाए, मेरा घर है ये।
ठीक है, कैसे चले जाएंगे हम ये घर छोड़ के। तो ये वार्तालाप होती है काफ़ी ज़्यादा। अच्छा, इसमें हाथापाई नहीं हो रही है, कुछ नहीं हो रही है, जस्ट that person जिसने पॉजेस किया है वो ये बोल रहा है कि ये घर छोड़ के चले जाओ, ये घर छोड़ के चले जाओ, ये तुम्हारा घर नहीं है, ये this is not your house, ये तुम्हारा घर नहीं है, तुम्हारा घर नहीं है, तुम यहाँ रहोगे तो मैं तुम्हें परेशान करूँगा, तुम यहाँ रहोगे। और ये बोलते बोलते आवाज़ और भारी हो रही है कि तुम यहाँ रहोगे तो मैं तुम्हें परेशान करूँगा। इतना करते करते वो लेडी फिर चीखते चीखते रोते रोते गिर पड़ती है। फिर उसकी सास, उसका उसका हस्बैंड बाहर कहीं गए होते, ससुर दो ही लोग घर में थे, ये उसको बैठालते हैं, पानी वगैरह पिलाते हैं। Now she is crying, crying a lot, पता नहीं क्यों चुप ही नहीं हो रहा है रोना। जैसे तैसे वो करते हैं। उसके बाद अयोध्या में तो चलो श्री राम की नगरी है, बहुत सारे पंडित जी विद्वान वहाँ पे हैं। और जब मॉर्निंग होती है, सुबह होती है, तो ये लोग चाय लेकर जाते हैं बहू के लिए और चाय उसको देते हैं तो फिर से वही सेम आवाज़, कुछ नहीं खाऊंगा, तुम लोग जब तक यहाँ से नहीं जाओगे। अब किसी का भी दिमाग ख़राब हो जाएगा, कोई भी डर जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर फिर आंटी जी एक पंडित जी को बुलाती हैं और जिस दस महाविद्या की मैं पूजा कर रहा था, ये रिकमेंड मैंने करी थी, उसके बाद वो पंडित जी ने ये दस महाविद्या की पूजा वहाँ पे करी है। इन that पूजा उसका हस्बैंड भी आता है, उसका बेबी बॉय भी वहाँ बैठता है और उसकी सास और उसके ससुर भी वहाँ बैठते हैं, कोई और परिवार नहीं है। ये पूजा हो रही है। जब ये पूजा स्टार्ट हुई थी तब तक तो सब लोग नॉर्मल थे। पूजा जैसे जैसे आगे बढ़ रही आगे बढ़ रही तो वो बच्चा रोने लगता है, चीखने लगता है, चिल्लाने लगता है, उसके आंसू आ रहे हैं and there is no reason कि वो रो क्यों रहा है। अब इसके बाद कोई भी घर का बच्चा रोएगा तो लगेगा कि यार इसको चुप कराते हैं, पर पंडित जी ने वहीं पे कहा कि नहीं, don't touch him, रोने दो इसे। अब बच्चा वो रो रहा है, रो रहा है, रो रहा है, मुंह बना रहा है, ऐसे ऐसे चेहरे बना रहा है, पर उठ भी नहीं रहा है वहाँ से। अगर छोटे बच्चे हो तो कभी भी उठ के भाग सकते, पर वो उठ भी नहीं रहा वहाँ से। और सडनली फिर वो थोड़े पाँच मिनट के बाद रोना बंद कर देता है और वहाँ पंडित जी बोलते हैं कि अब ये पूजा हमारी सफल हुई। ठीक है, इस चीज़ का आंसर कई बार हमें नहीं मिलता है कि ये सब क्यों हो रहा है, क्या हो रहा है, बट यहाँ पे इस स्टोरी में आपको इसका आंसर मिलेगा कि ये सब हुआ क्यों। जब ये पूजा समाप्त हो रही थी तो फिर brahmarakshas थे उस महिला के ऊपर, वो एक विद्वान बुजुर्ग व्यक्ति थे, ठीक है। उन बुजुर्ग व्यक्ति ने वापस से उस फीमेल को पॉजेस किया और एंड में बताया कि ये जो ससुर जी हैं ना, ये बहुत तंत्र विद्याओं को शौक रखते थे, चीज़ों को सीखने का, कि मैं भी भूत बुलाऊंगा, मैं भी भूतों से बातें करूंगा। तो इन्होंने कई सारी तांत्रिक किताबों को पढ़कर उसको अपनाने की कोशिश करी लाइफ में कि चलो मैं भूत को बुलाऊंगा। तो इन्होंने मुझे बुला तो लिया, पर इनको वापस भेजना नहीं आता था। तो इनका अधूरा ज्ञान आपके घर की समृद्धि के लिए भी नुकसानदेह हुआ और मेरी मुक्ति के लिए भी। मैं इस घर में पिछले बीस सालों से रह रहा हूँ।
और इन्होंने मुझे बुलाया, पर मैं अब तक भूखा हूँ, मैं भटकता हूँ, इसलिए मैं अगर परेशान होऊंगा तो इस घर में परेशान होगी। तो 20 सालों में ये घर मेरे मेरे घर जैसा हो गया। आज इस पूजा से मुझे मुक्ति मिली और मुझे मथुरा जाकर एक बार ज़रूर जाना तुम सभी को। ये फीमेल बोल रही मेल की वॉइस में, but now in so humble कि मथुरा तुम सब सभी सभी जाना, क्योंकि मैं मथुरा में पैदा हुआ था और वहीं पे मेरी एक कार एक्सीडेंट में दुर्घटना हुई थी। और ये माना भी जाता है कि brahmarakshas वही लोग बनते हैं जो ब्राह्मण होते हैं या पढ़े लिखे इंटेलिजेंट लोग होते हैं। ये एक स्टोरी जो मेरे क्लाइंट ने मुझे समझाई थी, आज तक मेरे जहन में है।
ये तो काफ़ी कमाल की स्टोरी है। brahmarakshas के ऊपर भी हमने कहानियाँ बनाई है, तो ये तो होता है।
सो, हमने काफ़ी सारी स्टोरीज़ की बातें करी एंड एक डिफरेंट तरह का ये PODCAST हो रहा है। अभी तक मैं जहाँ जहाँ बातें करता था कुंडली की, स्पिरिचुअलिटी की, धर्म की, इन सब चीज़ों की बात, बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है, काफ़ी ज़्यादा।
मज़ा आ रहा है कि नहीं?
तो आज लोगों को मेरा भी एक डिफरेंट अवतार दिखा होगा। सो, ये सच में ये horror is a very interesting genre. अभी हॉरर भगवान है, असुर है, नेगेटिव है तो पॉजिटिविटी भी है, ईश्वर भी है। भगवान की जगहों पर भी कई सारी मिस्ट्रीज़ हैं, कई सारी कहानियां हैं जो कि बहुत फेमस तीर्थ स्थलों के लिए भी फेमस हैं। आपको कुछ उसमें से पता हो जो आप बताना चाहें?
बिल्कुल, एक कहानी है जो पूरा निधि वन एक एरिया है, तो निधि वन के सारे लोग मानते हैं उस कहानी को। और ये कहानी कुछ इस प्रकार है कि एक रात एक बच्चा, सावला सा बच्चा, अलग अलग दुकानों पे जाके दूध मांग रहा था और कोई उसे दूध दे नहीं रहा था। कुछ दुकानें बंद हो गई थीं, कुछ बंद हो रही थीं। फिर वो एक हलवाई के पास पहुंचा, वहाँ पे उसने कहा कि मुझे खीर दे दो आप, जो खीर है आपकी पड़ी हुई उसे खीर दे दो। तो उसने कहा कि तेरे पास पैसे हैं लड़के? तो उसने, लड़के ने कहा नहीं मेरे पास पैसे नहीं हैं, पर उसने अपने कान से इयरिंग उतारी अपनी और उन्हें दे दी कि ये आप इयरिंग रख लो और मुझे दूध दे दो, मुझे खीर दे दो। उसने खीर पी और जैसे ही मतलब वो कुछ शायद रिएक्ट भी कर पाता हलवाई, वो लड़का वहाँ से कहीं गायब हो गया। अब अगली सुबह शहर में पूरे निधि वन में हफड़ा तफरी मची हुई है। क्यों मची हुई है? क्योंकि आ, जो मूर्ति है, कृष्ण भगवान की जो मूर्ति है, उसके कुंडल गायब है कान से। ठीक है, तो और अब ये पूरा यहाँ पे सब सबको पकड़ा जा रहा है, चोरी का इल्ज़ाम लगा जा रहा है, ये सब लगा जा रहा है। फिर वो हलवाई आता है पुलिस के पास, वो कहता है कि कहीं ये तो नहीं है वो मूर्ति के कुंडल जो इयरिंग कल रात में उस बच्चे ने दिए थे। तो कहते हैं हाँ यही है, तुझे कैसे मिले? तो तूने चुराए हैं यहाँ से। तब पुजारी बीच में आते हैं, पुजारी कहते हैं अरे रुको रुको, मैं रोज़ रात में वहाँ पे मंदिर में ये होता था कि आपको कृष्ण जी के लिए दूध रखना होता था, लेकिन मैं कल रात भूल गया था। ये इसकी गलती नहीं है, ये सच बोल रहा है। सच में कृष्ण भगवान आए होंगे उस बच्चे के अवतार में और उन्होंने दूध पिया।
इनक्रेडिबल इंडिया इसी को कहते हैं। दिव्य जी, आपके साथ बहुत मज़ा आया एंड I know ये PODCAST कैसा परफॉर्म करेगा, बट मेरे दिल में तो ये सुपर हिट हो चुका है और आपके साथ हम और भी बातें करना चाहेंगे और भी कहानियाँ सुनना चाहेंगे आपसे। एंड ये अब हम, हम अपनी ऑडियंस में छोड़ते हैं कि आप क्या दिव्य जी को जितनी जल्दी देखना चाहते हैं वो हमें कमेंट करके बताइए और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। इस PODCAST को आपने कैसा पसंद किया और कौन सी स्टोरी सबसे ज़्यादा आपको अच्छी लगी। आपके साथ हम आपके साथ अगर कोई ऐसी हॉरर स्टोरी है जो आपने महसूस करी हो या फिर आपके शहर में कुछ बहुत ज़्यादा फेमस है, वो भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और thank you so much Divya ji Arun Pandit show में आने के लिए। हम इंतज़ार करेंगे आपके दोबारा आने का।
बिल्कुल, thank you Arun ji.